hello friends, कैसे हो आप सब? मैं हूं नेहा। तो बज गए हैं सुबह के सात और मैं हो गई हूँ नहा धोकर रेडी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग और शुरू करते हैं घर का काम। आज मैं अभी तो चाय बनाने जा रही हूँ। आइए आप लोगों का भी चाय में स्वागत है। और मैं आज बनाऊंगी खाने में मिक्स वेजिटेबल और पंजाबी तड़का तुअर दाल। उसके बाद में मैं आज आप लोगों के साथ एक शेयर करूंगी बहुत अच्छी चीज़ है। मैंने अमेज़न से कुछ प्रोडक्ट मंगाए हैं तो मैं उसको आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। देखिएगा मेरे सामान कैसे हैं, अगर अच्छे लगे तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बनाते हैं चाय, उसके बाद में खाने की तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स वेजिटेबल। मिक्स वेजिटेबल में मैंने लिया है गाजर, आलू, सेम, मटर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी, टमाटर। मैं इनसे ही बनाऊंगी। मिक्स वेजिटेबल जब भी बनाइए इस बात का ध्यान रखिए कि हमारी सब्ज़ी जो भी है वो एक समान कटी होनी चाहिए और एक समान बराबर होनी चाहिए। इसकी मात्रा कम या ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप कम ज़्यादा रखेंगे तो ये अलग-अलग हो जाएगा और कोई ज़्यादा कोई कम सब्ज़ी हो जाएगी। तो इसलिए हमें एक अनुपात में सब्ज़ी को रखना होता है, तभी हमारी सब्ज़ी अच्छी बनती है और खाने में भी टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाने की तैयारी करना। हमने लिया प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। हम इन्हें चॉप कर लेंगे। हमने इसे फाइन चॉप कर लिया है इस तरीके से। चलो शुरू करते हैं बनाना। अब हम लेते हैं मसाले। हमने लिया है हल्दी आधा चम्मच, थोड़ी सी लाल मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। चलिए अब शुरू करते हैं बनाना।
मेरा ऑयल गर्म हो गया है। मैंने जीरा डाल दिया है, एक चम्मच जीरा मैं डालती हूँ। जीरा हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद में मैं जो चॉप किए हुए प्याज, लहसुन, अदरक थे, हरी मिर्च वगैरह, ये डाल दूँगी और इन्हें सुनहरा गोल्डन ब्राउन भून लूँगी। इसमें आप अगर चाहें तो प्याज के बड़े टुकड़े काट कर भी डाल सकते हैं सब्ज़ी के साथ, उसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और सब्ज़ी भी अच्छी लगती है देखने में। लेकिन मैंने चॉप करके महीन टुकड़े डाले हैं। अब मैं मसाले डाल दूँगी। ब्राउन हो चुका है मेरा प्याज। लगभग एक मिनट, डेढ़ मिनट भूनना होता है, ज़्यादा नहीं भूनना होता है। अब मैं टमाटर डाल दूँगी। टमाटर मैंने टुकड़ों में ही काटे हैं। क्योंकि टमाटर सब्जियों के साथ दिखना चाहिए। अब हम सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे, सारी डाल देंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। उसके बाद में धीरे धीरे इन सब्जियों को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से। देखिए रंग बिरंगी सब्ज़ियाँ कितनी अच्छी लग रही हैं देखने में। ये जितना देखने में अच्छी लगती हैं, उतनी ही पौष्टिक भी होती हैं, क्योंकि हमने सारी कुछ ग्रीन वेजिटेबल इस्तेमाल किया है।
और इसे सभी अच्छे से खाते हैं, चाहे बच्चे हों, बड़े हों, बच्चे भी इसे बहुत अच्छे से खा लेते हैं। अब हम इन्हें ढक देंगे और पकने देंगे। देखते हैं, तीन चार मिनट हो गया है, ये देखिए मेरी सब्ज़ी पक चुकी है, बिल्कुल तैयार है सब्ज़ी। मेरा बनाने का तरीका एकदम सरल होता है और खाने में इसका टेस्ट लाजवाब होता है। और साथ में ये देखिए है मेरी तुअर की दाल, पंजाबी तड़का। ये देखिए मेरी सब्ज़ी कैसी लग रही है। और आइए आप चलते हैं, आपको दिखाते हैं अपना शॉपिंग का सामान। अगर आप लोगों को मेरा सामान पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ये देखिए, ये है, मैंने चार प्रोडक्ट मंगाए हैं। ये है बेडशीट। ये बेडशीट मैंने किंग साइज़ में मंगाया है और मेरा फेवरेट कलर है ये। ब्लू कलर मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इसका पैकिंग देखिए, पैकिंग इसकी बहुत अच्छी है। इसका बॉक्स जो है बहुत अच्छा दिया है। मैंने पहले इसे खोल दिया था। देखिए, बहुत अच्छे से इसको पैक करके भेजा गया था। मुझे अमेज़न से यही चीज़ अच्छी लगती है कि इनका जो प्रोडक्ट होता है वो बहुत अच्छा होता है और ये बहुत अच्छे से पैकिंग वगैरह देते हैं। ये देखिए, वाइट के साथ में इसका ब्लू का कॉम्बिनेशन कितना बढ़िया है। इसकी डिज़ाइन भी मुझे बहुत अच्छी लगी। ब्लैक पोल्का डॉट मुझे बहुत अच्छा लगा ये। और इसका कपड़ा बहुत थिक है, प्योर कॉटन में है। आप लोगों को कैसा लगा? और इसका पिलो कवर देखिए कितना बड़ा है, बहुत अच्छा है।
ये देखिए, बना भी काफ़ी अच्छे से है, बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। ये नहीं है कि ज़रा भी कहीं से बाहर निकले या कुछ हो। ये था। और ये रोल मैंने मंगाया है किचन के लिए, किचन की वाल के लिए है। जब मैं अपना किचन का मेकओवर करूँगी तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी मैंने इसे खोला भी नहीं है और अब मैं तभी खोल कर आप लोगों को दिखाऊँगी। वैसे दिखाई तो पड़ रहा है, बहुत अच्छी डिज़ाइन है। और ये है कुशन कवर, ये मैंने कुशन कवर मंगाया है। कुशन कवर तो मुझे बहुत अच्छा लगा है, अभी आप लोग भी देखिएगा। मैंने अभी इसकी पैकिंग खोली भी नहीं है, देखिए आप लोग सामने ही खोल रहे हैं। ये देखिए, मैंने सेम कलर मंगाया हुआ है और इसकी डिज़ाइन देखिए बहुत अच्छी है। सिल्क है और सिल्क पर ये काम है। काम क्या है, है ये कपड़ा ही, लेकिन बिल्कुल इसका जो डिज़ाइन है एकदम काम जैसा लगता है, ऐसा लगता है वर्क किया है। देखिए पास से कितना अच्छा है और कितना फाइन है और सिल्क का है, जिप भी काफ़ी अच्छी है। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और फिर मैचिंग का है इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा है। फाइव है, ये मुझे पड़ा है चार सौ निन्यानवे का। ये फिफ्टी परसेंट शायद या सेवेंटी परसेंट छूट है। ये देखिए इसका काम पास से देखिए, मुझे बहुत अच्छा लगा, इसका काम बहुत प्यारा लगा है। और ये कुशन पे लगने के बाद में बहुत प्यारा लगेगा। जब मैं अपने बेडरूम का मेकओवर करूँगी तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और ये है हैंड ब्लेंडर, ये बहुत अच्छा होता है, लाइट हो ना हो, ये आपकी कोई भी चीज़ ब्लेंड करनी हो तो बहुत अच्छे से हो जाता है। ये पहले मेरे पास था, ख़राब हो गया था, तो मुझे इसकी बहुत नीड थी इसलिए मैंने मंगाया। काफ़ी बढ़िया सॉफ्ट चलता है और अच्छा भी होता है, काफ़ी अच्छे से एग वगैरह है, इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड करता है।
ये देखिए, इसकी स्पीड बहुत अच्छी होती है। तो ये ये पड़ा मुझे एक सौ पचहत्तर का। तो मेरे सामान आपको कैसे लगे? मेरी चॉइस कैसी है? ये मुझे पड़ा है शायद तीन सौ अस्सी का है, लार्ज है।